आज की इस वीडियो में आपको एक न्यू जॉब और वैकेंसी की अपडेट देने वाला हूं, जो कि आ रही है MIDHANI M I D H A N I recruitment 2022 की तरफ से। इसमें आपको सी टी सी अच्छी खासी मिलने वाली है। सैलरी जो है चालीस हज़ार से लेकर के एक लाख चालीस हज़ार तक आपको मिलने वाली है। ऑल इंडिया से कहीं से भी बिलोंग करते हैं तो आप लोग इसमें अप्लाई कर पाएंगे। तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के लिए वीडियो के अंत तक जरूर देखते रहिए। लाइक नहीं किया है तो जरूर से एक लाइक कर दीजिए और चैनल पर पहली बार विजिट करें अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, जिनसे कि टेक्निकल फील्ड की जो भी सारी वैकेंसी आती है ऑल ओवर इंडिया से इस चैनल पर आपको मिलती रहती है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। टेक्निकल फील्ड की कोई भी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन के लिए आप लोग मेरे टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन होकर के रह सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, या KKSINDIAN आप लोग टेलीग्राम पर सर्च करके भी यहाँ पर ज्वाइन हो सकते हैं, जिसपे कि आपको लेटेस्ट नोटिस अपडेट जो भी मिलती रहती है यहाँ पर मैं डाल देता हूँ। देख सकते हैं ये इसका ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट नोटिस है मिधानी। ये जो वैकेंसी आ रही है मिश्र धातु निगम लिमिटेड की तरफ से, ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का इंटरप्राइज है और एक मिनी रत्ना कंपनी है। तो अगर आप लोग इसमें एलिजिबल होते हैं, इंटरेस्टेड होते हैं तो ज़रूर से अप्लाई कर सकते हैं। बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है। तो सबसे पहले मैं बता दूं कि कौन-कौन इसके लिए एलिजिबल हैं, ताकि जो लोग इसके लिए एलिजिबल ना हो उन लोगों का टाइम जो है वेस्ट ना हो। अगर आप लोग एलिजिबल नहीं होते हैं तो वीडियो को लाइक करके जाइएगा, जिनसे कि मुझे मोटिवेशन मिलती रहती है आप लोग के लिए अच्छी अच्छी रिक्रूटमेंट लाने के लिए। इसमें जो असिस्टेंट मैनेजर सिविल के पोस्ट पे है वैकेंसी है, चालीस हज़ार से लेकर के एक लाख चालीस हज़ार तक आपको इसमें सैलरी मिलने वाली है। इसमें जो आपको बी बी टेक वाले अप्लाई कर सकते हैं और एक्सपीरियंस भी रिक्वायर्ड है टू ईयर का। तो अगर आप लोग फ्रेशर कैंडिडेट हैं या डिप्लोमा कर रखे हैं तो आप लोग इसमें एलिजिबल नहीं है, अप्लाई नहीं कर सकते हैं। असिस्टेंट मैनेजर के पोस्ट पे जो आपको सी टी सी मिलने वाली है, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं 8.3 से 29.1 लैक्स आपको मिलने वाली है। इसमें ओनली वन पोस्ट है और ये अनरिजर्व कैटेगरी में आता है। और अपर एज लिमिट की बात करें तो यहाँ पर देख सकते हैं थर्टी इयर्स इसमें रखा गया। दूसरे नंबर पोस्ट पे है assistant manager materials and management के लिए और तीसरे नंबर पोस्ट पे है सीनियर मैनेजर के पोस्ट पे। तो आइए डिटेल्स में बात कर लेते हैं। देख सकते हैं असिस्टेंट मैनेजर सिविल के पोस्ट पे इसमें आपकी प्लेस ऑफ पोस्टिंग जो है वो रो, रोहतक हरियाणा में होने वाली है। क्वालिफिकेशन आपका सिक्सटी परसेंट मार्क होना चाहिए B B tech civil engineering में और मिनिमम दो ईयर का आपका पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस होना चाहिए कंस्ट्रक्शंस या मेंटेनेंस वर्क में। तो अगर आपके पास टू ईयर का एक्सपीरियंस है तो आप लोग ज़रूर से इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसमें दूसरे नंबर जो पोस्ट है इसमें B B tech and M B A preferably in material या मैनेजमेंट में होना चाहिए या पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा रखा गया है इन मटेरियल मैनेजमेंट या डिग्री इन लॉ प्रीफर्ड, तो ये इसमें रखा गया है। क्वालिफिकेशन टू ईयर का एक्सपीरियंस है। तीसरे नंबर पोस्ट में डिग्री इन इंजीनियरिंग या टेक्नोलॉजी मिनिमम सिक्सटी परसेंट मार्क, अगर आप लोग किसी भी ब्रांच से अगर आप लोग कर रखे हैं डिग्री या बी बी टेक तो इसमें अप्लाई कर पाएंगे। जनरल कंडीशंस में आप लोग यहाँ पर पढ़ सकते हैं, ओनली इंडियन नेशनल्स में अप्लाई, तो ऑल इंडिया से कहीं से भी बिलोंग करते हैं तो आप लोग इसमें अप्लाई कर पाएंगे। एज क्वालिफिकेशन एंड एक्सपीरियंस के लिए जो कट ऑफ डेट है एक छः दो हज़ार बाईस इसमें रखा गया है। लास्ट डेट जो है इसका अप्लाई करने का वो आप लोग इसको एक छः दो हज़ार बाईस तक अप्लाई कर पाएंगे। पंद्रह छः दो हज़ार बाईस से स्टार्ट हो चुका है।
एक छः दो हज़ार बाईस तक आप लोग ज़रूर से इसको अप्लाई कर सकते हैं। अब बात करते हैं इसमें सिलेक्शन प्रोसेस की। तो सिलेक्शन प्रोसेस आपका इसमें इंटरव्यू के आधार पर होने वाली है, लेकिन अगर if the number of applicants are more तो रिटन टेस्ट में भी कंडक्टेड। तो अगर आप लोग इसमें एप्लीकेशन की संख्या ज़्यादा होती है तो रिटन टेस्ट कंडक्ट करवाया जा सकता है, लेकिन आपको पर्सनली इंटरव्यू के टेस्ट पर आपका इसमें सिलेक्शन होने वाली है। Medium of written test will be English one. अब बात करते हैं कि इसको अप्लाई कैसे करना है, how to apply. तो इंटरेस्टेड कैंडिडेट और एलिजिबल कैंडिडेट आप लोग इसके वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। मैं डायरेक्ट लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा अप्लाई ऑनलाइन का, उस लिंक पर क्लिक करके आप लोग डायरेक्ट इसको अप्लाई कर पाएंगे। एक छः तक आप लोग जरूर से इसको अप्लाई कर लीजिएगा। पंद्रह छः से ये स्टार्ट हो चुका है, सॉरी एक छः से स्टार्ट हो चुका है, पंद्रह छः तक आप लोग इसको अप्लाई कर पाएंगे। इसमें एक सौ रुपये का एप्लीकेशन फ़ी है और S C S T P W D या ई एस एम कैटेगरी को इसमें कोई भी एप्लीकेशन फ़ी पे करने की ज़रूरत नहीं। तो I hope आप इसको समझे होंगे। जो भी मेन इन्फॉर्मेशन था मैंने आपको बता दिया। फिर भी अगर आपके मन में कोई कन्फ्यूजन डाउट क्वेरी रह गया होगा तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं ज़रूर से आपका रिप्लाई देने की पूरी कोशिश करूँगा। और वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए, ऐसे ही आपको वीडियोज़ इस चैनल पर मिलती रहेगी।